हाई हम साक्षी वेल्कुम टूआ चानल जहां हम लाते हैं इंटर्टेन्मेंट से जुरी कुछ लेडिस अपडेट आपको बता दे कि साउथ फिल्म इंडर्स्टी के मशूर और सूपरस्टार अभिनेता कही जाने वाले प्रभास आने वाले दिनों में कई धमाकेदार फिल्म में नजराने वाले हैं जिसकी तैयारी अभिनेटा काफी समय से कर रहे हैं प्रभास की अपकमिंग पूजा हेगरी की चोड़ी दिखाई देने वाली है इस फिल्म की शूटिंग पूरी हो चुकी है और यह रिलीज के लिए तयार है लेकिन कोरोना वारस की वज़सी इसकी रिलीज अटकी हुई है उमीद है कि मेकर्स जल्दी फिल्म को रिलीज करेंगे तो वही प्रभास की अगली फिल्म सलार है जिसमें वो साउट के मशूर डारेक्टर प्रशान नल के साथ काम कर रहे हैं जिन्हों ने इससे पहले फिल्म केजिएफ और केजिएफ टू का निर्देशन किया है सलार सलमे प्रभास के साथ शुती हासन मुख्य किरदार में नज़राने वाली है इसके अलावा प्रभास फिल्म आदिपुरुष में नज़राने वाले हैं इसका निर्देशन आउमरावत कर रहे है फिल्म में प्रभास के अलावा सैफ अली खान, कीर्टी सेनन और सनी सिंग एहम रोल में नज़र आने वाले हैं आपकी जानकारी के लिए बता दे कि आदिपुरुष की कहानी पौरानी कथा रामायन पर अधारित है आपको ये भी बता दे कि प्रभास दिपिका पादुकोन और अमिताब बच्चिन के साथ एक फिल्म में दिखाई देने वाली हैं जिसका नेटेशन नागर्श्विन करने वाले हैं फिल्म का टाइटल अभी तैन ही किया गया है ऐसे में इन फिल्मों को लेकर आप लोग कितने एकसाइटेड हैं हमें कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं थाइंक ये सो मच कीव वाचिंग फिल्मों इंटर्चेंड में नियूस और अपडेट